आज मुहावरों का दिन है तो लगे हाथ अब एक और मुहावरा सुन ही लीजिए। चौबे गए छब्बे बनने, दूबे बन के रह गए।
किसकी बात कर रहे हो शेखू?
<laughs> अरे बंदरू, समझदारों को इशारा काफी है। वैसे तुम समझदार तो हो नहीं, इसलिए तुम्हें बोलकर ही बता देता हूं। मैं बात कर रहा हूं Yashwant Sinha जी की, जो विपक्ष की तरफ से राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार हैं। वो विरोधी दलों की तरफ से राष्ट्रपति पद के लिए साझा उम्मीदवार हैं, लेकिन जो हालात बनते जा रहे हैं उन्हें देख के लग रहा है कि विपक्ष में एकता नाम की कोई चीज ही नहीं बची है। विपक्ष की एकता एकदम कपूर की तरह उड़ गई है। फुर्र, छी छी छी, ये शोभा नहीं देता। जब विपक्ष की तरफ से Yashwant Sinha को राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया गया था तो लगा था कि NDA की प्रत्याशी Draupadi Murmu की स्थिति भले मजबूत हो, लेकिन मुकाबला जोरदार होगा। राष्ट्रपति चुनाव की घोषणा के बाद जब उनको विपक्ष का कैंडिडेट बनाया गया तो शुरू-शुरू में ठीक चला। ऐसा लगा कि सिन्हा साहब जमकर ताल ठोक रहे हैं, लेकिन तभी मुंबई में ऑपरेशन उद्धव ठाकरे हो गया और गैर भाजपा दलों के गठबंधन के बिखरने की शुरुआत हो गई। अब खेल देखिए कि मुख्यमंत्री पद गंवा चुकने के बाद खुद Uddhav Thackerey ने अब खुद भी द्रौपदी मुर्मू के समर्थन का ऐलान कर दिया है।
राष्ट्रपति या राष्ट्राध्यक्ष चुनाव के लिए शिवसेना द्रौपदी जी को हमारा अपना समर्थन दे रही है।
हालांकि Yashwant Sinha जी का कहना है कि Uddhav Thackerey ने यह बयान केंद्र सरकार के दबाव में दिया है।
पहले उस पार्टी को तोड़ दिया उन लोगों ने, उस पार्टी की सरकार को गिरा दिया, उसके मुख्यमंत्री को अपदस्थ कर दिया, और उसके बाद जो ये पूरा खेल चल रहा है, जैसे जिससे आप भी भली भांति परिचित है, मैं भी हूं, उसी का इस्तेमाल करके उन्होंने उनको फोर्स किया कि तुम हमारे उम्मीदवार का समर्थन करो।
अब जो भी हो सिन्हा साहब, राजनीतिक हकीकत तो यह है कि महाराष्ट्र में शिवसेना आपके साथ नहीं है। वैसे शिवसेना खुद उद्धव ठाकरे के साथ भी है या नहीं, आज की तारीख में यह कहना भी मुश्किल है। जो भी हो, शिवसेना अब सिन्हा साहब के साथ नहीं है। उधर उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव के चाचा शिवपाल सिंह यादव द्रौपदी मुर्मू को अपना समर्थन पहले ही दे चुके हैं। अब चचा ने दो कदम आगे बढ़कर भतीजे को एक चिट्ठी भी लिख मारी है और चिट्ठी में लिखा है कि सपा का वर्तमान नेतृत्व उस व्यक्ति का समर्थन कर रहा है जिसने हमारे नेताजी को आईएसआई एजेंट कहा था। देखिए चचा जी का ट्वीट।
यह था सिन्हा साहब के लिए दूसरा झटका, यानी जोर का झटका जोर से लगा, 440 वोल्ट जैसा। फिर सिन्हा साहब को धाक से तीसरा झटका भी लग गया,
कौन सा?
880 वोल्ट का। यानी विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन बनाकर साथ साथ चुनाव लड़ने वाले सुहेल देव समाज पार्टी के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने पहले तो सस्पेंस बनाए रखा, लेकिन अब उन्होंने भी खुलकर द्रौपदी मुर्मू का समर्थन कर दिया है।
हम सब लोग आने वाले 18 तारीख को द्रौपदी मुर्मू जी को वोट देने का काम करेंगे।
वैसे आपको बता दूं कि राजभर की नाराजगी Yashwant Sinha से नहीं है, वो तो समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव से खफा हैं। वो है जरा खफा खफा तो नैन यूं चुराए हैं क्यों ओ, हो।
गठबंधन धर्म कैसे निभाया जाता है इन्होंने किया। तो मेरी एक प्रतिक्रिया थी कि बिना कमांडर के सेना लड़ाई ठीक से नहीं लड़ती। मैं बार बार कहता हूं कि अखिलेश जी गए होते तो 100% हम आजमगढ़ चुनाव जीते होते।
पर अभी हम अखिलेश जी और राजभर जी के बीच के मनमुटाव की चर्चा ज्यादा नहीं करेंगे। तो मैंने बताया कि उद्धव ठाकरे और ओम प्रकाश राजभर ने सिन्हा साहब से किनारा कर लिया है। यह सिलसिला यहीं नहीं रुका। झारखंड में सरकार चला रही पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा ने भी सिन्हा साहब को झटका देते हुए द्रौपदी मुर्मू का समर्थन कर दिया है। झारखंड मुक्ति मोर्चा के प्रवक्ता ने पार्टी के दिग्गज गुरुजी यानी शिबू सोरेन का हवाला देते हुए जो कहा, उसका अर्थ यही था।
The BJP welcomes this decision of the Jharkhand Mukti Morcha of supporting the candidature of Mrs. Draupadi Murmu. And I think JMM has shown a big heart because she is a candidate of the NDA, and though JMM is in the UPA folder and is running a government in association with Congress in Jharkhand, it has still decided to support the candidature of Mrs. Draupadi Murmu.
तो ऐसे ऐसे जाने कैसे कैसे दुख झेलने पड़ रहे हैं सिन्हा साहब को, बेचारे सिन्हा साहब। लेकिन सबसे ज्यादा दुख उन्हें इस बात से हुआ कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उनका फोन तक नहीं उठाया।
कि जब विपक्षी दलों ने तय किया दिल्ली में कि मैं उनका साझा उम्मीदवार बनूंगा राष्ट्रपति के चुनाव में, तो मैं कई लोगों को देश भर में फोन कर रहा था। बिहार के मुख्यमंत्री जी को भी मैंने रिपीटेडली फोन किया, संदेश पहुंचाया कि मैं उनसे बात करना चाहता हूं, लेकिन मैं शायद स्टेटस की तुलना में इतना नीचे था कि उन्होंने मुझसे बात करना उचित नहीं समझा।
बताइए सिन्हा साहब, आप भी कैसी अराजनैतिक बात करते हैं। वैसे ना आप कम खुर्राट हैं और ना नीतीश बाबू, इसलिए दोनों इस बात को समझते हैं कि ऐसे नाजुक मौके पर फोन से बात नहीं होती। पता नहीं क्या उल्टा सीधा कहा जाने लगे। वैसे एक बात आपको बता दूं कि नीतीश बाबू पॉलिटिकल कैलकुलेशन में बहुत माहिर आदमी हैं, सोच समझ के फोनवा करते हैं, बहुत ज्यादा सोच समझ कर, जी हां, बहुत ही ज्यादा सोच समझ कर फोन उठाते हैं। बहरहाल आप इसी बात से बम बम रहिए कि पटना में आपका जबरदस्त स्वागत किया गया। नीतीश जी ने न सही, दूसरी पार्टी के लोग तो थे। वैसे सिन्हा साहब के लिए खुशखबरी की बात यह है कि आम आदमी पार्टी ने उनको समर्थन दे दिया है।
देखिए, आज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और दिल्ली के मुख्यमंत्री माननीय अरविंद केजरीवाल जी के अगुवाई में, उनकी अध्यक्षता में पार्टी की पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी की मीटिंग हुई और सबने एक मत से तय किया कि हम विपक्ष के उम्मीदवार आदरणीय Yashwant Sinha जी का समर्थन करेंगे।
यह सिन्हा साहब के लिए राहत की बात है। वैसे उनके साथ जम्मू कश्मीर के नेशनल कॉन्फ्रेंस वाले फारूक अब्दुल्ला जी भी हैं।
श्री Yashwant Sinha जी तशरीफ लाए हैं, जो अपोजिशन की तरफ से हिंदुस्तान के सदर के लिए चुने गए हैं। हमने इनके सामने अपने मोहब्बत का इजहार किया है, अपनी दुआओं का इजहार किया है और अपने मुश्किलात का इजहार भी इनसे किया है, जो ये पहले से ही जानते हैं।
बहरहाल राष्ट्रपति चुनाव में अब सिर्फ दो दिन बचे हैं। लगता है कि जितना खेला होना था वो हो गया और ये बात सामने आ गई कि सिन्हा साहब विपक्ष को एक नहीं कर सके और अब शायद वो यही गा रहे होंगे, कोई हमदम न रहा, कोई सहारा न रहा, हम किसी के न रहे, कोई हमारा न रहा, कोई हमदम न रहा, कोई सहारा न रहा।
ABP news आपको रखे आगे।